असलाम नीकुम students open your page number 186 हम लोगोंने अपने पहले lectures में line के बारे में पढ़ा line segment के बारे में पढ़ा Ray के बारे में पढ़ा met point के बारे में पढ़ा आज हम लोगोंने किस के बारे में पढ़ना है parallel lines के बारे में Parallel Lines हम लोग देखेंगे किसको कहते हैं Using his ruler and pencil Adil has drawn two lines like this अपना ruler और pencil यूज करते हुए Adil ने two lines draw की है अब यह देखें उसने two lines किस तरह से draw की हैं एक line उपर है एक line नीचे है इन lines को हम जितना मर्जी बढ़ा करते जाएं यह line आपस में join नहीं होगी तो हम इन्हें क्या कहेंगे यह कौन सी lines हैं हमारे पास Parallel Lines These two lines will never meet यह two lines कभी भी आपस में join नहीं होगी Even if they stretch forever चाहे हम लोग इनको जितना मर्जी बढ़ा कर ले The distance between two parallel lines remains same अब two parallel lines में जो distance है वो हमेशा same रहेगा अच्छा अब हम लोगों ने देख लिया कि हम टूर parallel lines को क्या करते हैं उनमें जो distance है वो सेम नहीं सेम ही रहता है क्योंकि देखें अब हम लोग यह वरी line है इसको जितना मर्जी बढ़ा कर ले और उपर वरी line को जितना मर्जी बढ़ा कर ले लेकिन इनमें जो distance रहेगा जो फासला रहेगा वो सेम रहेगा और इनका कोई भी मेट पॉइंट नहीं होगा अब जैसे यह देखें यह आपस में सब यालो क्या है आपस में parallel lines है यह इस तरहां भी जितनी वर्जी बढ़ी हम लोग length में कर दें यह हम लोग नीचे से इनको जितना मर्जी बढ़ा कर ले लेकिन आपस में यह मैट जाइन नहीं होगी अब य देखें यह क्या जो आमने सामने वली है यह हमारे पास क्या है parallel lines उपर नीचे आप लोग देखें यह हमारे पास क्या है parallel lines move to the next page 187 next page में हमारे पास क्या है shapes and their properties अब हमारे पास different shapes है और उनके different properties हम लोगों ने पढ़नी है अदील has made four short strips of equal length and another two long strips of equal length अदील ने क्या किया उसने four strips कट की है short length में और two strips उसने कट की है long length में with his four short strips अदील can make a square and a rambos अदील अगर अपनी ये four strips जो short strips हैं उनको अकठा करें उनको join करें तो वो पिस form में कर सकता है एक square की form में और एक rambos की form में with two short strips and two long strips अदील can make a rectangle अदील अगर two short strips ले ये हमारे पास क्या है two short strips ये हमारे पास क्या है two long strips आप parallelogram अब इसके पास क्या है इसने two short strips ली तो long strips ली इनको अपस में join किया and a kite अब यहाँ पर उपर हमारे पास क्या है two short strips नीचे हमारे पास क्या है two long strips मतलब हम लोग different type की cutting करकर strips की different shapes बना सकते हैं क्या हमारे पास क्या है